आज सरकार का मास्टर स्ट्रोक यही था कि उनसठ चीनी ऐप्स को सरकार ने बैन कर दिया है।
जितने ये चाइनीज षड्यंत्रकारी ऐप हैं सब पर रोक लगा दी गई है।
Now the Chinese will know. Now the Chinese will know that when we want to act, we shall act as we wish without warning.
और ये भारत की तरफ से पहली डिजिटल एयर स्ट्राइक है चीन के ऊपर।
अठारह ऐसी कंपनियां हैं, यूनिकॉर्न कंपनियां, जिसमें चीन के निवेशकों ने अपना पैसा लगा रखा है। Paytm dot com चार सौ मिलियन यू एस डॉलर्स लगे हुए हैं। जब ये लॉन्च हुआ तो प्रधान सेवक ने अपनी फोटो खुद लगवाई थी।
भारत में उनसठ chinese apps को बैन कर दिया गया है। इनमें टिकटॉक, यूजी ब्राउजर, शेयरिट और कैम स्कैनर जैसे पॉपुलर ऐप्स भी शामिल हैं। भारतीय सरकार ने ये फैसला यूजर्स के डेटा की सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए लिया है। सरकार की तरफ से जारी बयान में इसे देश की सुरक्षा और एकता को बनाए रखने के लिए जरूरी कदम बताया गया है। बता दें कि भारत और चीन के बीच सीमा विवाद शुरू होने के बाद से ही chinese apps बैन करने और चीनी प्रोडक्ट्स की मांग उठ रही थी। अलग अलग कारणों से टिकटॉक को लेकर भारत में बैन पर काफी बार मांग उठ चुकी है, पर इस बार सरकार के आदेश के बाद ये ऐप अब प्ले स्टोर पर नहीं है। अब धीरे धीरे बाकी उनसठ ऐप्स भी प्ले स्टोर और एप्पल स्टोर से हटा दी जाएंगी। अगर बात करें चाइनीज बॉयकॉट की, तो मेन स्ट्रीम मीडिया को चाइनीज कंपनी से एडवर्टीजमेंट भी लेना बंद करना होगा। arnab के एक शो की फोटो काफी वायरल हो रही है, जिसमें arnab China गेट आउट को लेकर डिबेट कर रहे हैं और ये show powered by M I ten है। सभी जानते हैं कि एम आई चाइनीज कंपनी है। एक तरफ arnab china को गेट आउट कह रहे हैं और दूसरी तरफ एम आई की एडवर्टीजमेंट भी ले रही हैं। ऐसी ही एक और फोटो भी वायरल हो रही है, जिसमें arnab की एक डिबेट वीवो द्वारा स्पॉन्सर की गई है। वीवो में भी चाइनीज कंपनी ने बहुत इन्वेस्टमेंट कर रखा है। arnab काफी दिनों से कह रहे हैं कि बाइकॉट china. अब तो सर्जिकल स्ट्राइक भी हो गई है chinese apps पर, तो क्या arnab अब ये एड्स लेनी बंद करेंगे?
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
लोगों की तरफ से Twitter पर भी रिएक्शन आने शुरू हो गए हैं। एक ने लिखा कि boycott China powered by M I ten and Vivo, wow. और एक योगेश जोशी इंडियन आर्मी, उन्होंने लिखा कि irony died a thousand deaths, get out China powered by Vivo at the rate Republic. इसके अलावा एक फोन कॉल भी काफी वायरल हो रही है, जिसमें एक व्यक्ति द्वारा रिपब्लिक टीवी के दफ्तर में फोन किया और वीवो और एम आई स्पॉन्सर को लेकर आलोचना भी की। आप ये भी सुनिए।
Republic T V.
Hello.
Yes.
अगर मैं किस ये रिपोर्ट टीवी या किसी रेप्यूटेड पर्सन से बात कर सकता है?
जी।
कोई मीडिया इंचार्ज कोई भी हो।
जी।
आप कौन है वहाँ का?
आ, क्या काम था सर, बोलिए ना।
एक एक बात बोलने का था, क्योंकि आप लोगों को आज का डिस्कशन में arnab गोस्वामी का डिस्कशन में उसने लिखा था china गेट आउट, वो हम मानता है सही है, वो लोगों को लात मारना पड़ेगा।
जी बोलिए।
उसी टाइम में उसको वही टीवी में पावर्ड बाय वीवो, ये वीवो कौन सा कंपनी आप लोगों को पता है कहाँ का कंपनी है? china का ही कंपनी का स्पॉन्सरशिप लेके उसी बुलेट में बोल रहा है china गेट आउट। ये बोलने को शर्म नहीं आता है आप लोगों को?
Okay sir, we'll check into it.
Okay, उससे arnab गोस्वामी को ही बोल दो ये ये बात,
जी।
उसका स्पॉन्सरशिप लेके उन लोगों को ही बोलने का है। पहले उससे बोलो स्पॉन्सरशिप कट करने के बोलो चाइनीज कंपनी का, उसके बाद में बोलो China get out, that will be fine.
Main stream media में इसको डिजिटल सर्जिकल स्ट्राइक कहा जा रहा है। आइए देखते हैं कि सरकार के इस फैसले पर मेन स्ट्रीम मीडिया में क्या रिएक्शन है। arnab ने इस मुद्दे पर एक डिबेट भी की और इसमें वह china पर चिल्लाते नजर आए और मोदी सरकार की तारीफ करते हुए।
Suddenness. The sheer suddenness of the move, the unexpected nature of the move, the unpredictability of the move, the fact that there was no warning to the Chinese. They don't know what hit them. Now the Chinese will know. Now the Chinese will know that when we want to act, we shall act as we wish without warning. That we shall move in stealth and attack when necessary. Reason number three, and this is Naya Bharat viewers, the new India.
News nation पर एंकर दीपक चौरसिया भी इस पर मोदी सरकार की तारीफ ही करते नजर आए।
न्यूज नेशन की एक और मुहिम को सरकार ने माना है। इस वक्त मैं आपको बता दूं, yellow cam scanner, PUBG, SHAREit, जितने ये चाइनीज षड्यंत्रकारी ऐप हैं, SHAREit, sweet selfie, Bigo video, U C browser, सब पर रोक लगा दी गई है। चीन के खिलाफ केंद्र सरकार का बड़ा फैसला है, ये बहुत बड़ा फैसला है। और सबसे पहले ही मैं भी सैनिक, ये मुहिम न्यूज नेशन ने शुरू करती थी। china के अतिक्रमण, china ने हमारे यहाँ जो घुसपैठ की कोशिश की थी उसके बाद अब चाइनीज ऐप पर बैन लग गया है। पबजी, यूसी ब्राउजर और जैसे जैसे नाम आएंगे मैं आपको बताऊंगा। येलो कैम स्कैनर, ये न्यूज नेशन की मुहिम थी। मैं भी सैनिक, हम भी सैनिक हैं और मेरे साथ अर्पित जुड़ गए हैं दिल्ली से। अर्पित, आप भी सैनिक हैं, क्या कहेंगे भरतपुर की इस बात पर जो हमने दिखाया, और क्या कहेंगे ये चाइनीज ऐप जो हमसे कमाते हैं आज बैन किया जा रहा है इनको, टिकटॉक भी बैन हो चुका है। बहुत बढ़िया।
बाकी कई मीडिया में इसे डिजिटल सर्जिकल स्ट्राइक बताया जा रहा है। हमेशा की तरह मीडिया ने इसे भी एक इवेंट की तरह पेश करना शुरू कर दिया है।
आज सरकार का मास्टर स्ट्रोक यही था कि उनसठ चीनी ऐप्स को सरकार ने बैन कर दिया है। चीनी ऐप पर भारत की सर्जिकल स्ट्राइक है।
कि भारत ने चीन के उनसठ मोबाइल फोन एप्लीकेशंस को बैन करने का फैसला किया है। ये मोबाइल ऐप्स पर अब प्रतिबंध लग जाएगा, भारत में आप इन्हें इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। और ये भारत की तरफ से पहली डिजिटल एयर स्ट्राइक है चीन के ऊपर। जैसी एयर स्ट्राइक हमने बालाकोट में की थी पाकिस्तान के ऊपर, जैसी सर्जिकल स्ट्राइक हमने पी ओ के में की थी दो हज़ार सोलह में, हर बार दुश्मन के लिए एक अलग तरह का जवाब होना चाहिए। और इस बार भारत ने जो जवाब निकाला है वो ये है कि इस बार हम डिजिटल एयर स्ट्राइक करेंगे चीन पर।
वरिष्ठ पत्रकार विनोद दुआ ने अपने शो में ये बताया कि किन ऐप्स में china ने भारी इन्वेस्टमेंट कर रखी है।
गेटवे हाउस मुंबई की एक थिंक टैंक है जिसने करीब पचहत्तर ऐसी कंपनियां चिन्हित की हैं, हमारा ध्यान दिलवाया है, जहां पर चीनी निवेशकों ने e commerce, fintech, media, social media, aggregation services और लॉजिस्टिक्स में पैसा लगाया है। मैं आपको कुछ नाम बता दूं। बिग बास्केट, आप सब इस नाम से वाकिफ़ हैं, उसमें चीन के दो सौ पचास मिलियन यू एस डॉलर लगे हुए हैं। बायजूस, उसमें पचास मिलियन यू एस डॉलर्स लगे हुए हैं। डिलीवरी पच्चीस million U S dollars, Dream Eleven एक सौ पचास मिलियन यू एस डॉलर्स, Flipkart, इस नाम से भी आप बहुत लोग वाकिफ़ हैं, फ्लिपकार्ट में तीन सौ मिलियन यू एस डॉलर्स लगे हुए हैं। हाइक एक सौ पचास मिलियन यू एस डॉलर्स लगे हुए हैं। पेटीएम डॉट कॉम चार सौ मिलियन यू एस डॉलर्स लगे हुए हैं। जब ये लॉन्च हुआ तो प्रधान सेवक ने अपनी फ़ोटो खुद लगवाई थी, उनकी फ़ोटो का इस्तेमाल किया था किया गया था उसको लॉन्च करने के लिए, जिस पर कोई एतराज़ जाहिर नहीं किया गया था। स्नैपडील एक और नाम जो आप जानते हैं, इस पर सात सौ मिलियन यू एस डॉलर्स चीन के लगे हुए हैं।
भारत सरकार ने इन ऐप्स पर बैन नहीं लगाया जिन पर china ने भारी इन्वेस्टमेंट की हुई है। वहीं पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने केंद्र सरकार से भारत china तनाव के बीच पीएम केयर्स फंड में चाइनीज कंपनी द्वारा दिए गए फंड को वापस करने को कहा है। उन्होंने कहा कि एक तरफ तो china हमारे जवानों को मार रहा है, दूसरी तरफ हम उनकी कंपनियों से फंड ले रहे हैं। आइए आप भी सुनिए।
I think the Prime Minister has received in various funds, uh, uh, various sums from Chinese companies, uh, which are relief sums or whatever. I'll read them out to you. The question is, has P M received seven crores from the controversial company H U A W E I, I don't know how to pronounce it. Does H U A W I have a direct connection with the People's Liberation Army of China? That's one. My point of saying this is this, only this, that if this money has come, money's come from various countries into various uh, governments who contribute, but, but when with this confrontation going on at this place time, if any money has been received, that money should be returned back. I don't think uh, we can afford to take Chinese money when our boys are being killed and our Indian territory has been aggressed on. So this is one of the things, seven crore in from this company.
Uh,
आपको ये भी बता दें कि टिकटॉक ने कोविड पेंडेमिक के दौरान पीएम केयर्स फंड में तीस करोड़ डोनेट किए थे। टिकटॉक के अलावा कुछ और भी ऐप हैं जिन्होंने पीएम केयर फंड में कंट्रीब्यूशन दिए हैं।
TikTok facilitated a donation of thirty crores to the controversial P M CARES Fund. Has Paytm, which has thirty-eight percent Chinese ownership, given hundred crores to this relief fund? Has, again I can't pronounce it, X I A O M I, the Chinese company, committed fifteen crores to the controversial fund, same fund. The Chinese company Oppo, O P P O, donated one crore to the controversial fund. And has the Prime Minister diverted the donation received in P M N R I F to the controversial P M CARES Fund? And how much, how many crores is being sent to this? Now these are questions.
अब आपको बताते हैं कि कैसे ये बैन लागू होगा। नवभारत टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक पहले तो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स को इन ऐप्स को बैन करने के निर्देश दिए जाएंगे। हो सकता है जल्द ही यूजर्स को एक मैसेज मिले जिसमें कहा गया हो, सरकार के आदेश पर इन ऐप्स का एक्सेस रोक दिया गया है। ये तरीका टिकटॉक, यूसी न्यूज जैसे उन ऐप्स पर कारगर साबित होगा जिन्हें लाइव फीड के लिए इंटरनेट की आवश्यकता होती है। इसके अलावा बैन किए गए ऐप्स को धीरे-धीरे प्ले स्टोर और एप्पल स्टोर से हटा भी दिया जाएगा। Bureau report, Punjab Today T V.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.